अगले हफ्ते के लिए क्रिटिकल क्या है? देखिए, हम पॉलिसी से बाहर आ चुके हैं। ग्लोबल मार्केट से हमारी पैरिटी, मतलब उनसे हमारा तालमेल बहुत है नहीं। हमने यूएस मार्केट के दो दिन के फॉल्स को, की गिरावट को बिल्कुल पचाया और हम डे हाई की ट्रेजेक्टरी में जाके क्लोज हुए। मेरे ख्याल से लेवल्स टू वॉच क्या होंगे? निफ्टी के लिए अभी भी लेवल टू वॉच होगा करीब करीब बाईस चार सौ, बाईस तीन सौ पचास की ट्रेजेक्टरी। ऊपर की तरफ एक सप्लाई पॉइंट परसिस्ट करता है 619 पे, 580 पर, मतलब बाईस पाँच सौ से छः सौ इक्कीस पे। निफ्टी बैंक के लिए सही मायने में बस एक स्ट्रगलिंग पॉइंट यही है कि आ, जो ऑल टाइम हाई है उससे इंडेक्स अमूमन थोड़ा सा शाई होता है और अगर वो निकलता है तो उसके बाद शायद 49,000 की जो ट्रेजेक्टरी है वो बहुत जल्दबाजी में खुल जाएगी। एक और चीज़ जिसका मैं यहाँ पे उल्लेख करना चाहूँगा वो है बैंकों में लौटी स्ट्रेंथ, और इसका सबसे बड़ा इंडिकेटर रहा HDFC Bank। एक क्लोज आया आज 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर, स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशनल बाइंग और आईसीआईसीआई बैंक का ग्रिप देना, कोटक का रिवर्सल, इंडसइंड बैंक की स्ट्रेंथ, एसबीआई की स्ट्रेंथ और पीएसयू बैंक्स का लौटता मोमेंटम। अगले हफ्ते के लिए अगर कोई बहुत उलटफेर घटनाक्रम में ना हो तो मेरे ख्याल से एक अच्छे वीक का हम कहीं ना कहीं जो बेस है वो क्रिएट कर चुके हैं। बट एक बार फिर से under the leadership of HDFC Bank का महत्वपूर्ण इंडेक्स अगले हफ्ते के लिए रहेगा निफ्टी बैंक।